पुलिस को चलते छे लोगों को गिरफतार किया गया और उनसे भारी मात्रा में गोली बारू जो है वो बरामत किया गया है पूरी जानकारी क्या है आपसे साजा करेंगे कुपवाडा पुलिस की बात करें सेक्योरिटी फोसिस की बात करें तो उने एक बड़ी काम्याबी मिली जिसके चलते छे लोगों को गिरफतार किया गया है जिसमें से भारी मात्रा में पिस्तोल की बात करें साथी साथ मैगजीन की बात करें तो ये सब भारी मात्रा में बरामत किये गें और वही पर पुलिस की बात करें इंडियनामी की बात करें तो जिस तरीके से उन्होंने सच ओपरेशन के दौरान उन्हें भारी मात्रा में आपको बतातेशेंकी पांच पिस्तोल जो है वह बरामत की ग期ए हैं 10 मागजीन जो है वह बरामत की गेए 449 पिस्तोल गोली बारूद जो बरामत किए गया और साथ ही साथ दो हत हाथ गोले और एक आईडी जो है वो बरामत की गयी है ये बड़ी काम्याबी जो है वो कुपवाड़ा पुलीस और इंचे नामी की बात करें तो उन्हें जो है वो मिली है और वही पर आपको ये भी बताते चले कि जिस तरीके से जिसके चलते ये अगर इन लोगों के पास अगर ये जो है ये बरामत नहीं किया जाता ये इन सब चीजों की बात करें गोली बारूद और पिस्तोल मैगजीन इन सब चीजों की बात करें तो आईडी की बात करें तो अगर ये सब बरामत नहीं किया जाता है तो कहीं न कहीं ए एक बड़े साजिश जो है वो रची जाती है और एक बड़ी साजिश को अंजाम देने की कोशी जो है वो की जा सकती थी लेकिन वही पर फिर प्लिस और इंडेनामी की बात करें तो बड़ी काम्यानमी जो वह हात लगी है। एक बार फिर मैं धोराना चाहूंगी कि साच ओप्रेशन के दोरान इंड़नामी और सिक्रेटी फोसेज और पॉलिस की बात करें तो एक साच ओप्रेशन उनके दुवारा किया गया जिस पर ये भारी मात्रां पर ये सब ब्रामत किये गई हैं जिसके चलते जिस तरीके से पहल प्याप करने की कोशी जो है अंजाम करने की कोशी जो है वो की जा रही थी और उन नाकाम जो है वो भांडा फोर्ट जो है वो किया गया है और वही पर आपको फिर बताना चाहेंगे कि पांच पिस्तोल दस मैगजीन और 49 पिस्तोल गोली बारूद और राती साथ दो हत गोल को जो गिरफतार किया गया investigation जारी है क्या कुछ पूश्टाश में निकल कर सामने आता है वो भी आप से साजा करेंगे क्यामरा परसन गोपाल के साथ शिर्पशा माज जमो